इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरह से हम ट्रस्ट वॉलेट से बाइनेंस ऐप पे अपने फंड्स ट्रांसफ़र कर सकते हैं। फंड्स ट्रांसफ़र करने के लिए सबसे हम पहले हमने बाइनेंस ऐप को ओपन कर लेना है। तो बाइनेंस ऐप को हमने ओपन किया है। ओपन करने के बाद यहाँ से आपने डिपॉजिट वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है और जो भी करेंसी हम डिपॉजिट करना चाह रहे हैं उसको हम यहाँ से सर्च करके उसको सेलेक्ट कर लेंगे। तो हम यहाँ से टी आर एक्स को ट्रांसफ़र डिपॉजिट करना चाह रहे हैं, तो हम यहाँ से टी आर एक्स को डिपॉजिट करना चाह रहे हैं तो उसको हमने सेलेक्ट किया है। सेलेक्ट करने के बाद उसका नेटवर्क सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद यहाँ से इसका जो भी रिसीविंग एड्रेस हमें नज़र आ रहा है वो कॉपी कर लेंगे। तो ये एड्रेस हमने यहाँ से कॉपी कर लिया है। उसके बाद हमने जाना है वापस ट्रस्ट वॉलेट में और यहाँ से हमने सेंड वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। सेंड वाले ऑप्शन में जो भी करेंसी हम सेंड करना चाह रहे हैं उसको सर्च कर करेंगे और सर्च करने के बाद हमने उसको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद हमने जो एड्रेस बाइनेंस से हमने कॉपी किया था वो यहाँ पे पेस्ट कर देंगे और यहाँ उसके बाद अमाउंट सेलेक्ट करेंगे। मैक्सिमम कर सकते हैं या आप अपनी मर्ज़ी से जितनी भी करना चाह रहे हैं। उसके बाद कंटिन्यू पे करेंगे। उसके बाद हमने इसको कंफर्म करना है। तो ये हमारा ट्रांसफ़र जो है वो कंप्लीट हो चुका है। तो ट्रांसफ़र होने का जो मैसेज है वो ट्रस्ट वॉलेट की तरफ से नोटिफिकेशन आ जाएगा। इसके अलावा जब बाइनेंस को आप ओपन करेंगे तो वहाँ पे भी रिसीविंग वाला जो नोटिफिकेशन है वो शो हो जाएगा। तो इसकी डिटेल्स आप वहाँ पे चेक कर सकते हैं। इसके बाद हम वापस बाइनेंस में जा रहे हैं ताकि चेक कर सकें हमारा ट्रांसफ़र जो है वो कंप्लीट हो गया है अभी या वेट करना पड़ेगा। तो अभी तक हमारा ट्रांसफ़र नहीं है शो हो रहा। तो अब हम इसको रिफ़्रेश करेंगे तो हमारा ट्रांजैक्शन जो है वो हमने किया है या ट्रांसफ़र वो शो कर रहे हैं और जो भी करेंसी हमने ट्रांसफ़र की है वो हमें यहाँ पे शो हो रही है। तो इस तरह आसानी से आप अपने फंड्स को ट्रस्ट वॉलेट से बाइनेंस में ट्रांसफ़र कर सकते हैं।